हेलो स्टूडेंट्स, देखो मैट के अपने कुछ चैप्टर की जो सीरीज़ है, लास्ट चैप्टर अपन ने डिस्कस करा था डायरेक्शन सेंस टेस्ट, उसके कुछ क्वेश्चंस भी देखे थे प्रीवियस ईयर के, वो तो हर बार अपना तरीका रहता है, वही तरीका अपन ने फॉलो करा था। अब अगला नेक्स्ट चैप्टर है सिटिंग अरेंजमेंट, ठीक है। उसके बाद पजल टेस्ट आएगा, ब्लड रिलेशन आएगा, देन अपन नॉन वर्बल में एंट्री कर जाएंगे, ठीक है। तो बहुत सारे अलग अलग चैप्टर्स अभी और बाकी हैं, बट हाँ नो डाउट जो कॉन्सेप्ट वाइज वाले चैप्टर थे वो मोस्टली अपन ने कंप्लीट कर दिया, एक कैलेंडर टेस्ट को छोड़ के बाकी तो मोस्टली हो ही गया, ठीक है। अब देखो सिटिंग अरेंजमेंट, अब देखो सिटिंग अरेंजमेंट में कुछ चीज़ें ध्यान रखनी है। अब कोई बोल रहा है कि कोई किसी के राइट, मतलब मोस्टली केस में यही होता है, कोई बोला है कि किसी के राइट में बैठा हुआ है, मतलब इसने बोला है कि बी है वो ए के राइट में, तो बेटा राइट में यहाँ पे कहीं पे भी बैठ सकता है बी। राइट का मतलब ओनली राइट है, मतलब राइट का मतलब ऐसा नहीं है कि जस्ट उसके बाजू में बैठा हो, ठीक है। राइट का मतलब ये नहीं इमीडिएट राइट बोलता है, है ना, या फिर जस्ट राइट या इमीडिएट राइट बोलता है तो मतलब इसके नेबर में बैठा हुआ है, क्लियर। या फिर इमीडिएट लेफ्ट बोलता है तो वो मतलब लेफ्ट में बैठा हुआ है, क्लियर, मतलब उसके जस्ट बाजू में बैठा हुआ है, क्लियर। बाकी आपके क्वेश्चंस में कुछ स्टेप्स दिए होंगे, मतलब कुछ आ, ऐसा बोल सकते हो कुछ स्टेटमेंट दिए होंगे, उस स्टेटमेंट को यूज़ करते हुए आपको रिजल्ट्स बनाने, उस रिजल्ट्स को यूटिलाइज करके आपको प्रॉपर फॉर्म करना। अब देखो सिटिंग अरेंजमेंट में अलग अलग टाइप की सिटिंग हो सकती है, जैसे ऐसे कोई खड़े हैं, है ना, या फिर लीनियर बैठे हुए, या फिर सर्कुलर में बैठे हुए, या फिर ऐसे बैठे हुए हैं, ठीक है, यहाँ यहाँ दो दो बंदे बैठे हुए, मतलब किसी टाइप, मतलब कोई भी टाइप्स में आपका जनरली बना, जनरली लीनियर और सर्कुलर वाला मोस्टली केसेस में रहता है कि या तो लीनियर बैठे रहते हैं या फिर सर्कुलर बैठे हुए, ठीक है। चलो देखो अपन क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, मतलब क्वेश्चन के थ्रू ही कॉन्सेप्ट देखेंगे। Clear, first one question, clear. इसने बोला है कि P Q R S T बैठे हुए हैं इन द एग्जैक्टली मिडल, मतलब उस लाइन में एकदम मिडल में कौन बैठेगा, क्लियर। और उसके लिए उन्होंने कुछ स्टेटमेंट दिए। तो देखो आपको जो जो स्टेटमेंट बोलता है उस हिसाब से आप अपने हिसाब से इक्वेशन बनाते जाओ, मतलब अरेंजमेंट बनाते जाओ। इसने बोला है देखो तीन दो पाँच जने, तो आप पाँच जने ले लो, one two three four five. अब जब आप कंफर्म होंगे तो इस पर चिपका देना, अदरवाइज रहने देना। उसने बोला है Q is the immediate right of T, Q है बेटा वो इमीडिएट राइट है टी के, तो यहाँ ही बैठेगा, ठीक है सर। दूसरा क्या बोला इसने, दूसरा ये बोला कि S is exactly between P and T. देखो एस है ना बेटा वो पी और टी के बीच में बैठा हुआ है, ठीक है, तो ऐसा भी बैठ सकता है ऐसा भी बैठ सकता है, है ना, टी इधर बैठ, बट देखो इस टी के राइट में क्यू है, ठीक है, तो इस तरीके से नहीं बैठ सकता है, तो ये ऐसे बैठेगा, तो मतलब इनकी पोजीशन ऐसी हो जाएगी पी एस टी और क्यू नो डाउट इसके इधर ऑलरेडी बैठा हुआ है, इसको मैंने इन दोनों को कंबाइंड कर दिया, ठीक है, कंबाइन कर पाते हो तो कर लो, कोई दिक्कत। Q is exactly between T and R, अब बोला है कि टी और आर के बीच में बैठा हुआ है क्यू, ठीक है, तो क्यू ऐसे बैठ सकता है, ऐसे बैठ सकता है, बट यहाँ देखोगे क्यू के लेफ्ट में ऑलरेडी टी है, ठीक है, तो ये वाली तो गलत हो गई, ये वाला हो नहीं सकता, तो ये टी क्यू आर, तो देखो फाइनल पोजीशन में मिल गई P Q P S T Q R, ठीक। एग्जैक्टली मिडल में कौन बैठा है आपका भाई साहब, टी जने, टी है वो आपका एग्जैक्टली मिडल में बैठा है, तो आपका डी आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट। क्लियर। चलो अगले क्वेश्चन, अगले देखो, आ, इसमें शायद क्वेश्चन ज़्यादा होंगे, ठीक है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। देखो क्वेश्चंस क्या होता है, कभी-कभी अपने को एक पैराग्राफ दे रखा होता है, उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चंस दिए होते हैं, ठीक है। तो पैराग्राफ को आप सॉल्व कर दो तो उसमें जनरली ऐसा होता है कि जो सीटिंग अरेंजमेंट होता है ना, तो उसमें होता है एक पैराग्राफ होगा, देन उसमें बहुत सारे ऑप्शंस, बहुत सारे क्वेश्चंस फॉर्म करे हुए होंगे। तो मतलब ऐसा है कि आपने एक करेक्ट, मतलब एक बार अपने फॉर्म कर दिया तो उसके बाद अपने को ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा सब आंसर को निकालने में। नो डाउट पैराग्राफ को सॉल्व करने में, देखो यहाँ पे क्या था, एक पैराग्राफ में एक ही क्वेश्चन था तो बड़ा सिंपल था। सपोज टफ बन भी जाएगा तो उसमें क्या होगा कि क्वेश्चंस है ना बहुत सारे होंगे, तीन चार, तो तीन चार फटाफट सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। जैसे इसमें बोला है study the given information and answer the question that follows. Five person are standing in the queue, one of the two person, one of two persons at the extreme end is a professor. Clear? तो इसने बोला कि बेटा फाइव पर्सन है क्यू में, लाइन में खड़े, ठीक है, पांच जने, ठीक है। तो इसने बोला है कि कहीं पे भी एंड में प्रोफेसर है, या तो प्रोफेसर यहाँ पे होगा, मतलब अभी मैं यहाँ पे भी नहीं लिखता हूँ, या तो प्रोफेसर यहाँ पे होगा या फिर यहाँ पे होगा, दोनों में से कहीं एक जगह प्रोफेसर है। क्लियर सर? ठीक है। उसके बाद क्या बोला है, एंड अदर एंड बिजनेसमैन, मतलब दूसरे एंड पे बिजनेसमैन है। सपोज इधर प्रोफेसर हुआ तो इधर कौन होगा, बिजनेसमैन। सपोज इधर प्रोफेसर हुआ तो बिजनेसमैन इधर होगा। समझ में आ रही है? मतलब एक एंड पे बिजनेसमैन, एक एंड पे प्रोफेसर रहेगा। अब इधर प्रोफेसर है तो इधर बिजनेसमैन, इधर बिजनेसमैन है तो इधर प्रोफेसर, मतलब बिजनेसमैन और प्रोफेसर की लोकेशन फिक्स हो रखी है।
क्लियर। उसके बाद क्या बोला, an advocate is standing in the right of the students, ठीक है, advocate is standing right of the student, तो जो एडवोकेट है ना बेटा वो राइट ऑफ स्टूडेंट है, ठीक है, इमीडिएट राइट नहीं बोला है, ठीक है, राइट में बोला तो अपन एक बार ले लेते हैं कि राइट है। ये देखो कभी कभी होता है कि ऐसा, हाँ आगे और देख लेंगे। An author is to the immediate left of the businessman, ठीक है, ऑथर, ठीक है, इसने एडवोकेट बोला ना, एडवोकेट को ईडी लिख लिया, एडवोकेट है स्टैंडिंग राइट ऑफ स्टूडेंट, ठीक है, एडवोकेट, ठीक है, ये इसके पास में खड़ा है, ठीक है। अब बोला है कि author is to the immediate left of the businessman, मतलब बिजनेसमैन के इमीडिएट लेफ्ट में कौन है, इमीडिएट लेफ्ट में कौन है, ऑथर है, क्लियर। तो मतलब बेटा जो बिजनेसमैन है उसके इमीडिएट लेफ्ट में ऑथर होना चाहिए। तो यहाँ पे बताओ, सपोज बिजनेसमैन यहाँ हुआ, सपोज बिजनेसमैन को मैंने यहाँ पोजीशन, पोजीशन दे दी, तो इधर पोजीशन दे दी तो इसके लेफ्ट में ऑथर हो पाएगा क्या? नहीं, लेफ्ट में तो कोई नहीं है। तो यहाँ से एक बात अपने को समझ में आ रही है कि बिजनेसमैन को कंफर्म, कंफर्म है कि यहीं पे बैठना पड़ेगा, तभी इसके लेफ्ट में कौन बैठ पाएगा, ऑथर बैठ जाएगा। तो अब जैसे बिजनेसमैन को मैंने यहाँ फिक्स किया तो प्रोफेसर भाई साहब यहाँ बैठेंगे। अब कौन बचा है, है ना, स्टूडेंट एंड एडवोकेट। तो स्टूडेंट यहीं पे आएगा और एडवोकेट यहीं पे आएगा, राइट में ही है। अब देखो इसने इमीडिएट राइट नहीं बोला, मेरे को राइट बोला तो मैं राइट में मान लिया, ये इमीडिएट नहीं है। वापस बता देता हूँ, एडवोकेट यहाँ पे कहीं पे भी हो सकता था, बट अपने पास पोजीशन ही ऐसी बची कि दोनों को बाजू में बिठाना पड़ा, तब बाजू में बिठा दिया। क्लियर। देखो कभी-कभी क्या होता है कि जिस इमीडिएट राइट का मतलब तो इमीडिएट राइट और राइट का मतलब अलग ही होता है, बट कभी-कभी क्वेश्चन में भी ऐसा क्लू फंसा देते हैं वो लोग कि वो कुछ चीज़ें ऐसी दे देते हैं कि अपने को कुछ अजम्पशन लेके भी चलना पड़ सकता है ना। बट मोस्टली जो सही क्वेश्चन अच्छे से फ्रेम करेंगे उसमें तो आपका ये रहेगा राइट लेफ्ट में एग्जैक्ट सही बोलेंगे। क्लियर। तो ये आपकी पोजीशन होगी, professor, student, advocate, author, businessman. Counting from the left, counting from the left, author is at which place? Left से करूंगा तो one two three fourth, fourth place पे होगा ऑथर। क्लियर। अगले वाले में, अगले वाले में क्या है देखो, मतलब देखो बड़े सिंपल तीन क्वेश्चन है, फटाफट हो जाएंगे। Which of the following exactly middle in the queue, middle में कौन है? एडवोकेट सर, तो एडवोकेट हो गए आपके मिडल में। क्लियर। उसके बाद if advocate and businessman interchange its position, तो यहाँ पे था P S advocate author businessman, ऐसा ही था कुछ, ठीक है। अब बोला क्या बोला, एडवोकेट और बिजनेसमैन अपने इंटरचेंज कर दे, also the author and student, मतलब इन दोनों को इंटरचेंज करा दो, इन दोनों को इंटरचेंज करवा दो। क्लियर। तो करवा दिया मैंने, ठीक है। तो पी यहाँ पे ए यू, ठीक है, यहाँ पे ए डी की जगह आएगा बिजनेसमैन, फिर स्टूडेंट, फिर एडवोकेट, फिर ऐसा कुछ बनेगा। तो ये बोला है कि who is the left of student, student के लेफ्ट में कौन होगा, तो स्टूडेंट यहाँ आ जाए, उसके लेफ्ट में बिजनेसमैन रहेगा, तो बी आपका आंसर करेक्ट होगा। तो देखो बड़ा आसान क्वेश्चन है, ज़्यादा इतना डिफिकल्ट है नहीं है, थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि क्या स्टेटमेंट बोला गया है, स्टेटमेंट को कैसे आप यूटिलाइज कर रहे हो, उसमें क्या क्लू दिया है उसको सॉल्व करने के लिए, ठीक है। अभी तो बड़े आसान से क्वेश्चन ही है अपने पास, और मोस्टली ऐसे ही क्वेश्चन आते। चलो अगला, इसमें क्या, इसमें देखो सिंगल क्वेश्चन नहीं है वैसे तो, सिंगल ही है ना, ठीक है। अब देखो read the following information की, देखो पहले दोनों ही लीनियर वाले थे ना, ये सर्कुलर वाला sitting in the close circle, close circle में फेस करके बैठे हुए। देखो क्लोज सर्कल में भी ध्यान रखना फेसिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इफ नहीं दिया हुआ है तो बाय डिफॉल्ट अपन इंटरनली मतलब अंदर की तरफ फेस मान लेंगे इफ नहीं गिवन, बट मोस्टली वो फेसिंग देगा। ठीक है, बोला कि find the following the A B C D E F है ना, चार छः जने, ठीक है, तो टू टू और टू फोर सिक्स हो गए आपके पास, ठीक है, छः जने हैं जो छः जने उस सर्कल पे बैठे हुए हैं। क्लियर सर? ठीक है, उसमें अब क्या बोला, पहला बोला E is the immediate left of D, मतलब ई है वो डी के लेफ्ट में बैठेगा, जहाँ पे भी डी बैठेगा उसके लेफ्ट में बैठेगा। तो देखो सर्कुलर में एक एडवांटेज रहता है कि एक्सट्रीम एंड नहीं होता है, तो जो चाहिए आप ले लो, तो आप इसको डायरेक्ट पुट कर सकते हो। सपोज मैंने डी को यहाँ पे बैठा दिया तो इसके लेफ्ट में डी का फेस इधर है, इधर फेस है, यानी मेरा फेस इधर है, तो लेफ्ट में कौन होगा, ई होगा। क्लियर? ठीक है। C is exactly between A B, तो बेटा ये बोला है कि सी ए बी के एग्जैक्टली बिटवीन होगा, तो ऐसा भी हो सकता है या फिर बी सी ए बी हो सकता है, मतलब दोनों तरीके से हो सकता है, ए सी बी हो सकता है, बी सी ए बी हो सकता है, दोनों में से, है ना। चलो क्लियर। अब अगला क्या बोला, F is the in the between of E and A, ठीक है, जो एफ है वो ई और ए के बीच में बैठा होता है, या तो ऐसा बैठेगा या फिर ऐसा बैठेगा। अब देखो ई की पोजीशन पता है, ठीक है, सपोज ई ए को यहाँ शिफ्ट करता हूँ तो ई और ए के बीच में बैठा हुआ है, ठीक है, तो देखो ई तो यहाँ पे फिक्स है, ठीक है, उनके बीच में एग्जैक्टली एक ही बचा हुआ है तो वो ए है, तो आपका इन दोनों के बीच में ए ई एफ होना चाहिए, तो वहाँ तो होगा नहीं। तो सपोज ई यहाँ है तो ए आपको यहाँ पे लेना पड़ेगा, तभी इसके बीच में एफ बिठा पाऊंगा। वापस बता रहा हूँ, ए को सपोज यहाँ लेते तो बीच में इनके डी है, बट अपने को बोला एफ बीच में बैठना चाहिए, तो ए के करस्पॉन्डिंग ई इधर ही लेना पड़ेगा, ठीक है। अब बचा है बी सी ए, ठीक है, तो ए यहाँ पे ऑलरेडी है, तो सी यहाँ होगा, यहाँ बी होगा, तो बी और ए के बीच में कौन आ गया, सी, तो वो आपका थर्ड स्टेटमेंट भी करेक्ट हो गया। तो ये आपकी ओवरऑल पोजीशंस रही, ठीक है। अब क्वेश्चंस देखते हो, क्वेश्चन तो आप देखो हलवा हो गया आपके लिए, ठीक है, बड़ा सिंपल से क्वेश्चंस होते हैं, फटाफट solve. Who is the immediate left of B, B के लेफ्ट में कौन है बेटा, बी के लेफ्ट में, बी का फेस इधर है, इधर है ना, इस तरफ फेस है ऐसा, तो लेफ्ट में कौन आएगा, डी, डी उसके लेफ्ट में होगा, clear. Who is the immediate left of right of C, immediate right of C, C के राइट में, सी के राइट में, सी का फेस इधर है, इधर, तो उसका राइट इधर होगा, राइट में ए बैठा है तो राइट में आपका ए हो जाएगा। Which of the following superfluous, मतलब बोला है कि ऐसा कौन सा स्टेटमेंट है जिसका यूज नहीं है, क्लियर। तो देखो ऑल ऑफ रिक्वायर्ड है, मतलब सभी स्टेटमेंट को अपने, मतलब इसने बोला है कि ऐसा कौन सा स्टेटमेंट जिसका बिना यूज़ करे ही आप इसको सॉल्व कर देते, तो ऐसा तो अपने पास एक भी ऑप्शन नहीं है, मतलब ऐसा तो एक भी स्टेटमेंट नहीं, तीनों स्टेटमेंट को अपन देखो बाकायदा यूज़ करा है तभी सॉल्व हो पाया, क्लियर, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया जो बड़े आसानी से आपका क्या हो गया, सॉल्व हो गया, ठीक है। तो इजी क्वेश्चन था। देखो सपोज ये वाली पोजीशन नहीं होती पता, ये वाले स्टेटमेंट नहीं होता पता, तो इन दोनों में क्या कहाँ पोजीशन होती पता नहीं, ये नहीं पता होता तो ये कहाँ आता ये पता नहीं चलता, तो मतलब तीनों स्टेटमेंट बड़े इंपॉर्टेंट हो गए, क्लियर। चलो अगला question, next one, next one आपका क्या बोला गया, P Q R S T U and V are sitting row in the face east. Clear, बोला कि ईस्ट की तरफ फेस करा हुआ है, कितने जने हैं रे, कितने आदमी है रे, सात, one two three four five six seven. अब बोला गया सर ईस्ट तो उधर है, आपको फेस तो उधर करना चाहिए था। बेटा ईस्ट इधर है, मेरे को पता है, नॉर्थ इधर है, साउथ इधर है, ईस्ट इधर है, वेस्ट, तो मेरे को फेस इधर करना था, तो इधर फेस करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो मैंने क्या करा, मैंने ईस्ट इधर मान लिया, ये क्या मान लिया मैंने, ईस्ट, तो ये क्या होगा वेस्ट, नॉर्थ क्या होगा यहाँ, साउथ क्या होगा ये हो जाएगा। तो ये वाला मेरा लिए फाइनली क्या होगा, मेरे लिए जो डायरेक्शन है ये हो जाएगी, ईस्ट इधर है वेस्ट इधर है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, आंसर सेम ही आएगा। One two three four five, अब ज़्यादा कम हो जाए, ठीक है, जो भी तीन तीन छः हो गए, ठीक है, थोड़ा सा इधर खिसका देते इसको, ठीक है। चलो इसको क्या इस इधर अपने को स्पेस चाहिएगा ना, इसलिए थोड़ा सा। चलो अब देखो क्या बोला हुआ है, है ना, R is immediate right of S. R भाई साहब है वो एस के राइट में बैठे हुए हैं, तो एस यहाँ होगा तो आर यहाँ बैठेगा, तो ये दूसरा स्टेटमेंट मैंने यूज कर दिया। थर्ड वन, थर्ड बोला है Q is the extreme and T is the immediate neighbour. तो बेटा इसने थर्ड में ये बोला है कि क्यू टी पास में बैठेंगे या फिर टी क्यू ऐसा होगा, क्लियर, टी और क्यू पास में, बट इसने बोला है कि एक्सट्रीम एंड पे, तो सिंपल सी बात है, या तो क्यू यहाँ पे होगा तो टी यहाँ पे होगा, या फिर क्यू यहाँ आया तो टी यहाँ पे होगा, मतलब क्यू टी दोनों रिलेटिव है कि क्यू यहाँ आया तो टी इधर आएगा, क्यू इधर आया तो टी इधर आएगा। क्लियर। सात जने थे क्या, तीन तीन छः सात जने थे, एक और चाहिएगा अपने को, तो यहाँ पे ये थोड़ा सा शिफ्टिंग कर दो इनके, ठीक है, ये हो गया, ठीक है सर, क्लियर। चलो अगला देखो, V is exactly between T and U, ठीक है, फोर्थ वन देखता हूँ। तो जो वी है ना बेटा वो टी और यू के बीच में बैठा हुआ है, तो टी इधर हो यू इधर हो, ठीक है, या फिर यू वी टी ऐसा हो, मतलब वी है वो टी और यू के बीच में बैठा हो। अब टी और यू इधर उधर हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो अपने को, देखो इन दोनों स्टेटमेंट को मैं कंबाइंड कर सकता हूँ, तो मैं कंबाइंड जब भी कर पाऊंगा तो करूंगा पहले, ठीक है। अब देखो इधर मैं नहीं शिफ्ट, ऊपर मैं लिखूंगा जब एग्जैक्ट मेरे को पता होगा, बाकी नीचे मैं rough light rough idea type का है, ठीक है। सपोज टी इधर हुआ, टी यहाँ पे हुआ, तो क्यू इधर होगा, क्यू टी वी यू, ठीक है, क्योंकि टी के पास क्यू तो आना ही है, यहाँ पे भी टी के पास क्यू आना है तो क्यू वी टी क्यू। तो देखो एक पोजीशन तो सिंपल मिल गई, या तो क्यू टी वी यू आएगा या फिर क्यू टी वी यू ऐसा आएगा, दोनों में से कोई भी आएगा, बट ये थोड़ा सा कंफर्म हो गया, चार पोजीशन तो अपनी खत्म होगी। अब बोला है कि S is sitting third to the south end, तो थर्ड देखो ये साउथ एंड है, ठीक है, ये साउथ एंड है, साउथ एंड से थर्ड लेना है, वन टू थर्ड, यहाँ पे कौन बैठा है बेटा, एस बैठा है, क्लियर। अब एस के इमीडिएट राइट में कौन है, आर, तो आर इमीडिएट राइट में आ गया तो मतलब टी क्यू आपके यहाँ पे नहीं बैठेंगे, ये पोजीशन दोनों गलत हो गई, यहाँ नहीं बैठेंगे, तो क्यू टी यहाँ पे बैठेंगे और क्यू टी यहाँ पे आ गया तो वी और यू इधर आसपास आ जाएंगे। अब बचा कौन है, P Q R S T P बचा है, बस बड़ा आसान से पूरा सॉल्व हो गया। मतलब जो आपको स्टेप बोलता जा रहा है वो आप करते चले जाओ, कोई भी स्टेप जंप करने की ज़रूरत नहीं है, स्टेप बाय स्टेप चलते जाओ, नो डाउट टाइम लगेगा बट चार क्वेश्चन झटके में सॉल्व हो जाएंगे, क्लियर है ना। तो चार क्वेश्चन के इक्विवेलेंट टाइम भी लगेगा, तो वो बात उसमें कोई दिक्कत है नहीं, तो है ना।
बट ध्यान रखना है ना केयरफुली, इफ हल्की सी भी आपने मिस्टेक करी तो वो चारों क्वेश्चन में जीरो मार्क्स आते टाइम नहीं लगेगा, है ना, और करेक्ट करा तो फटाफट मार्क्स भी आ जाएंगे। Who is sitting immediate right of T, T के इमीडिएट राइट में वी बैठेगा। Who is the following pair of the person sitting to the extreme end, extreme ends पे कौन बैठा है, क्यू और पी, क्यू और पी, पी क्यू ऑप्शन हो गया। Name of the person who is the third place from north, north end, north end से third, one two third, V, V आपका हो गया। Immediately between which of the following pair of people is S sitting, S किस दो पर्सन के इमीडिएटली सिटिंग बीच में बैठा है, तो आर और यू, तो टी ऑप्शन करेक्ट हो गए। क्लियर? तो बड़ा आसान क्वेश्चन है, आपको सिंपल सा ध्यान रखना है कि क्या क्वेश्चन में बोला गया है, उस क्वेश्चन को स्टेटमेंट को प्रॉपरली यूज करना है, अदरवाइज आपका टाइम कंज्यूम भी होगा ज़्यादा, है ना। आप स्टेटमेंट बाय स्टेटमेंट यूज़ करते जाओ, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं आएगी। कोई बहुत अच्छा ही क्वेश्चन है तो बात हो सकता है थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़े, बट जो स्टेटमेंट दिए हुए हैं उससे सॉल्व करते जाओ। पजल टेस्ट में भी ऐसा ही होता है, जो दिया हुआ है वो अपन करते जाएंगे। क्लियर? चलो नेक्स्ट वन, ये थोड़ा सा मेरे को शायद अच्छा क्वेश्चन लगता है। हम्म, देखते हैं। इसने बोला है कितने पर्सन बोले रे, कितने आदमी है रे, तीन तीन छः आदमी है, ठीक है सर। राउंड टेबल पे बैठे हैं शायद, मेरे को लग रहा है सर्कुलर टेबल पे, ठीक है। One two three four five six के लिए छः पर्सन बैठे, के लिए छः पर्सन बैठे, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या बोला है, छः पर्सन कौन कौन है पहले लिख लेता हूँ। पी, पी क्यू नहीं, पी नहीं, R S T U V W, clear. Sat around a circular table playing cards, ठीक है, कार्ड खेलने के लिए बैठे हुए हैं, ठीक है sir. It was the noticed that no two men the initial letter whose adjacent to alphabet order and sat next to each other. Clear? इसमें क्या बोल रहा है कि बोला है कि जो दो कॉन्जुगेटिव है, मतलब आर और एस बाजू बाजू में नहीं बैठेंगे, एस के पास टी भी नहीं बैठ सकता, एस के पास आर भी नहीं बैठ सकता है, ठीक है, है ना, ऐसे ऐसा बोल सकते हो। टी के पास यू भी नहीं बैठ सकता, टी के पास एस भी नहीं बैठ सकता है। समझ में आ रहा है? इमीडिएट नेबर मतलब आपका आर एस पास में नहीं बैठेगा, टी एस पास में नहीं बैठेगा, टी यू पास में नहीं बैठेगा, यू वी पास में नहीं बैठेगा, ठीक है, वी डब्ल्यू पास में नहीं बैठेंगे। जो जो अल्फ़ाबेट्स में अपने पास पास में आते हैं एक्चुअल में, वो बाजू बाजू में नहीं बैठेंगे, है ना। उसके अलावा कहीं भी कुछ भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। अब इसमें देखो क्या बोला है, U is sitting opposite to R, ठीक है बेटा, तो यू आर के अपोजिट बैठा है, ठीक है, तो मैं तो यू को आर के अपोजिट बैठा देता हूँ, ठीक है। पहला तो मैंने लगा दिया, यू आर के अपोजिट बैठ गया, ठीक है। V is not immediate neighbour of R, इसने बोला कि वी आर के इमीडिएट नेबर नहीं है, तो मतलब बेटा वी यहाँ पे भी नहीं बैठेगा, वी यहाँ पे भी नहीं बैठेगा, ठीक है। वी उसका नेबर नहीं है, मतलब आर का नेबर नहीं है, तो वी, अब वी की दो पास में बैठी है पॉसिबिलिटी, यू, ठीक है, गड़बड़ कर रहा हूँ मैं कुछ, set to each other, U was opposite to the R, V is not to the immediate, अच्छा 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 sorry sorry, immediate right of R, मतलब राइट, आर के राइट में नहीं हो सकता, तो वी यहाँ नहीं हो सकता है, क्लियर। अब देखो और बात, यू के पास में आता है वी, तो यू और वी पास में बैठ नहीं सकता है, तो वी यहाँ पे भी नहीं बैठेगा, वी यहाँ पे भी नहीं बैठेगा। अब तीन जगह तो वी के लिए मना कर गई, कर दी गई, तो एक जगह ही बची कि वी को यहीं पे बैठना है। क्लियर, क्लियर, यहाँ तक क्लियर है आपको, ठीक है। चलो सर अब देखो आगे देखते हैं, आगे क्या पॉसिबिलिटी। वी का काम खत्म हुआ अभी तो, है ना, और तो कुछ दिया हुआ नहीं, ये दिया हुआ है, ठीक है। अब देखो आर के पास, आर के पास यहाँ पे एस भी नहीं बैठ सकता है इस पोजीशन पे, है ना। मैं, मैं कौन किसके पास नहीं बैठ सकता, वी के पास, वी के पास डब्लू नहीं बैठ सकता है, यहाँ पे डब्लू नहीं बैठ सकता है, क्लियर, ठीक है। उसके बाद यू के पास, यू के पास वी तो ऑलरेडी बैठ चुका है और टी नहीं बैठ सकता, यहाँ पे टी नहीं बैठ सकता है, ठीक है, ठीक है। अब देखो, अब, अब देखो, अब थोड़ा सा अपने को सोच के करना पड़ेगा कि पॉसिबिलिटी, अब बच्चे कौन कौन है उन चार को, तीन को लेके ही सॉल्व करना पड़ेगा। अपने पास बच्चा क्या है, एस, टी और डब्लू, क्लियर, ठीक है। सपोज मैं डब्लू को यहाँ बिठा देता हूँ, है ना, डब्लू को यहाँ बिठा देता हूँ, ठीक है। अब बताओ एस को या तो यहाँ पे बिठाऊंगा या फिर यहाँ पे बिठाऊंगा, एस को यहाँ दो जगह बिठा सकता हूँ, टी, अब देखो यहाँ पे टी भी नहीं आ सकता है, यहाँ पे भी, सॉरी ये, ये डब्ल्यू बिठाने की जरूरत नहीं, हो गया सॉल्व यहीं पे हो जाएगा। यहाँ पे यू के पास में टी है ना, तो टी भी नहीं आ सकता यहाँ पे, क्लियर। देखो टी यहाँ पे भी नहीं आ सकता, यहाँ पे भी नहीं आ सकता, तो टी के लिए यही जगह बची है, क्लियर। अब डब्ल्यू यहाँ नहीं आ सकता है तो यही जगह बची है। फिर बचा क्या है लास्ट में आपका एस, तो एस यहाँ बचा, सिंपल। वापस बता देता हूँ एक बार, हम्म, टी यहाँ पे भी नहीं आ सकता, यहाँ पे भी यू के पास नहीं आ सकता, तो टी के पास बेचारे के पास अकेली जगह यही बची। टी यहाँ बैठ गया तो अब डब्लू इन दो में से एक जगह बैठेगा, तो यहाँ बैठ नहीं सकता तो यहाँ डब्लू बैठेगा, और डब्लू यहाँ बैठ गया तो बट ऑब्वियस है कि एस यहाँ बैठ जाएगा, क्लियर। तो अब ये बना आपके पास complete. Sit immediate right of R, R के इमीडिएट राइट में कौन बैठेगा डियर, तो इमीडिएट आर के राइट में टी साहब बैठेंगे, clear. Who is the right of the immediate, सर लेफ्ट ऑफ आर बोला पहले मैं, ठीक है, लेफ्ट ऑफ आर बैठा तो वी हो गया, और राइट ऑफ आर क्या हो गया, टी हो गया, ठीक। इसी के इर्द गिर्द पूछ ली, और भी पूछना चाहता टी के अपोजिट में कौन बैठा है, एस, वी के अपोजिट डब्ल्यू, कैसे भी क्वेश्चन बनाने हो बना लो, बट अच्छा क्वेश्चन है। देखो इसमें ना मतलब एकदम दो, मतलब बच्चा कभी भी स्टार्ट करता है ना, सर इसने तो दो चीज़ें ही दी, यू और ये और ये, कैसे सॉल्व होगा, है ना। मैं, मैंने ये देखा है, बहुत सी बार देखा है बच्चों को, ये जब दो स्टेटमेंट देखता है ना तो बच्चों को ऐसा लगता है सर दो ही तो स्टेटमेंट दिए, आप तो इतने सारे में तीन तीन चार चार स्टेटमेंट दे रहे थे, तो उसमें वही दिक्कत होती है, बच्चा बोलता है कि सर ऐसा कैसे सॉल्व होगा, तो ये थोड़ा सा उसने कुछ और भी चीज़ें मिक्स करी हुई तो उसको थोड़ा सा अपने को यूटिलाइज करना पड़ेगा। क्लियर? चलो इतने ही थे क्या आज के क्वेश्चन? चलो ठीक है, फिर तो आज के लिए अपने पास इतने ही क्वेश्चन थे, ठीक है। तो बहुत सारे हो गए, मतलब क्वेश्चंस तो अच्छे खासे, मतलब, अ, सब टाइप के मिक्स हो गए, लीनियर भी हो गए अपने पास, सर्कुलर वाले भी हो गए, क्लियर। तो देखो इसी टाइप के क्वेश्चन रहते हैं मोस्टली, ठीक है। तो आप ट्राई कर सकते हो जो भी क्वेश्चन। अ, अगली क्लास में अपन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि इसमें अपने ज़्यादा मैं सॉल्व करवाऊंगा उससे कोई फ़ायदा नहीं। हाँ, आप नो डाउट आप कोई क्वेश्चन सॉल्व करें, कुछ ऐसा अलग क्वेश्चन है नहीं बन रहा है तो आप ग्रुप पे शेयर करना, मैं वहाँ सॉल्व करके आपको भेज दूंगा कि ये पोजीशंस होगी, ठीक है। अ, शायद बीच में एक बच्चे ने कोई क्वेश्चन भेजा भी था, ठीक है, वो अच्छा भी था शायद क्वेश्चन इसका ही था, नहीं वो पजल टेस्ट का होगा शायद, क्लियर, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं, आप क्वेश्चन भेज देना, वो फिर अपन सॉल्व कर लेंगे, क्लियर। तो होप आपको लेक्चर ये पसंद आया होगा, ठीक है। तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.